हेई, वेलकाम बैक ट्योर चैनेल, इन टूडेज़् वीडियो आई विल टेल यू, हाउ टू एनेवेल आटो कॉल रेकोरिंग, यानि कि इस डीबाइस में कॉल रेकोरिंग कैसे करें, दोस्तों कॉल रेकोरिंग करने के लिए सबसे पहले फोन डालर में जाएए, फोन डालर में रेकोरिंग सुरू होने से पहले, दोनों साइट पे ओर्डिंग नोनिफिकेशन सुनाई देते हैं, कि एक कॉल रेकोर्ड किये जा रहा है, अगर आप इसे बंद करना चाते हैं, तो इस वीडियो का डेस्क्रिप्शन चेक कीजिए, दोस्तों, आटोमेटिक कॉल रेकोर सो नहीं हो रहा है, तो प्ले स्टोर में जाके इसका लेटेस्ट वर्षन अपडेट कर लेना, साथ ही साथ, फोन डाला है अप्लिकेशन का सभी डेटा एक बर क्लियर कर दीजिए, डेटा क्लियर करने से कोई भी कॉन्टाक्ट डिटेल्स और कॉल एस्टी रिलीड नहीं कॉल रेकोडिंग सेडिस के अंदर कुछ इस तरह के इंटरफेस देखने को मिलते हैं, सबसे पहले हम आपको ओलेज रेकोड करने बात आएंगे, नामबार नॉट इनियर कॉन्टाक्ट, इस अप्शन को एनेवेल करने से आपके फोन में जब अनॉन नामबर से कॉल आएग चाहे तो आप माल्टिबल कॉन्टाक को एड कर सकते हैं, गोगोल फोन डालर में बिना कॉन्टाक नमबर सेलेट किये, आप उसका आटो कॉल रेकोड नहीं कर सकते हैं, इसलिए अगर आपको जुरूत है, तो एक-एक करके सभी कॉन्टाक नमबर सेलेट करना पड़ेगा, आप यहान से ब्याक आई है, डिलिट रेकोडिंग, बाइ डिफॉल्ट आपके फोन में नेबर सेलेक्ट रहेगा, मदलाब हमारे फोन में रेकोड़ेट कॉल क्बीना ही डिलीट होगा, अगर आप कॉल रेकोडिंग और अ कॉन्टाक डिलीट करना चाहते हैं तो इन में से 7 देज, 14 देज और 30 देज शूज कर सकते हैं Delete All Recording Now इस पर क्लिक करते ही सबी Call Recording तुरंद डिलीट हो जाएगा दोस्तो इसमें Recorded Call Google डाइलर के अंदर ही श्टोर होता है Call Recording सुनने के लिए Recent Call List में उस नामबर पर टैप करना है फिर History में जाके सारे Recording डिटर्स देख सकते हैं अब Call Recording और Play कीजिए या Share बटम पर क्लिक करके इस फाइल को WhatsApp और Bluetooth के थूँ दूसरे फोन में भी भेश सकते हैं दोस्तो उम्मीद करते हूँ कि ए वीडियो आप पे लिए बहुत हैलफू था इस वीडियो को लाइक करके हमना चलिए सबसेप करना ना भूलें